Hello friends and all intermediate students of Bihar board. Friends, मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार। सबसे पहले स्वागत करता हूं आप सभी का SSP Education Center के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, मैंने आप सभी को पार्ट वन वीडियो में 1 फरवरी 2021 को फर्स्ट सिटिंग में जो फिजिक्स का एग्जाम हुआ है, तो उनसे जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं उससे आपको एक से लेकर 35 तक के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर बता दिया गया है। फिलहाल इस वीडियो में मैं आप सभी को 35 के बाद जो 36 टू 70 तक का क्वेश्चन है उसका आंसर बताने जा रहा हूं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो नीचे में सब्सक्राइब का लाल बटन दिख रहा होगा, उसे दबाकर चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके रखिएगा, ताकि इसी प्रकार से आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिलती रहेगी। तो जैसे कि मैंने आपको लास्ट वन क्वेश्चन बताया था, जो चित्र यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इसके अनुसार पूछा गया है समतुल्य धारिता अर्थात इक्विवेलेंट कैपेसिटी क्या होगा। तो इसका आंसर मैंने आप सभी को बता दिया था, ऑप्शन नंबर ए होगा सी। इसके बाद 36 नंबर प्रश्न है कि वोल्ट मीटर मापता है, तो आप सभी को पता होगा वोल्ट मीटर जो मापता है वो विभवांतर मापता है। वोल्ट मीटर विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस को मापता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वोल्ट मीटर मेजर्स तो potential difference, option number B हो जाएगा उत्तर। उसके बाद 37 नंबर क्वेश्चन है कि one by four pi epsilon naught का मान होता है, तो इसका मान आप सभी को जानकारी होगा, इसका मान होता है nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. Option number A जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, the value of one by four pi epsilon naught is, तो ये ए हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं, 38 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है, कौन संबंध सही है। तो ऑप्शन नंबर ए आप देख पा रहे हैं, vector E equals to vector F by Q जो है ये आपका संबंध सही है। Which of the following relations is correct, तो, अ, vector E equals to vector F by Q. चलिए आगे और देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप 39 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत विभव बराबर होता है, electric potential is equals to, तो electric potential is equals to होता है W by Q, W by Q, option number, अ, जो हो जाएगा बी। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 40 नंबर क्वेश्चन, विद-, अ, विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण का ऐसा मात्रक है, ऐसा unit of electric dipole moment, तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का जो ऐसा यूनिट होता है वो सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अ, यहाँ पे कुलम्ब मीटर हो जाएगा, इलेक्ट्रिक, हाँ इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट है ना, तो coulomb metre. Option number, अ, ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 41 नंबर क्वेश्चन है कि एक फैराडे बराबर होता है, 1 फैराडे इज इक्वल्स टू, तो ये जो बराबर होता है ये आपका 1 कुलम्ब पर, अ, वोल्ट के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 41 का। 43 नंबर क्वेश्चन है, अ, 42 नंबर क्वेश्चन है कि आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा होती है, स्थितिज ऊर्जा अर्थात potential energy, potential energy of a charged conductor is, तो ये होता है half C V square, option number B इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद 43 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं किसी ने, अ, जो व्हाट्सएप किया है ये पोर्ट्रेट, अ, में नहीं है, लैंडस्केप हो गया है, तो कोई बात नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 43 नंबर क्वेश्चन कहता है कि पदार्थ की प्रतिरोधकता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इंग्लिश में भी दिया गया कि which of the following is correct for resistivity of a of a material. तो आपको पता होगा ये जो है आप रेसिस्टेंस पढ़ते पढ़े होंगे, rho into L by A होता है, जहाँ ये एल लेंथ होता है, ए एरिया होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ से आप रो जब निकालिएगा तो रो का वैल्यू आ जाएगा rho equals to R into A by L आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए में इसका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं, इसका इस क्वेश्चन का Set Code-G है, तो आप सभी का सेट कोड अलग-अलग हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन सभी में समान ही होते हैं, केवल नंबरिंग का जो है चेंजिंग होता है। तो आप लोग देख लीजिएगा कि आपके कौन से नंबर में कौन सा जो है क्वेश्चन दिया गया है, उसके अनुसार से आप मिला लीजिएगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि विभव प्रवणता बराबर होती है, विभव प्रवणता बराबर होती है। फोर्टी फोर का जो आंसर हो जाएगा आपका D V by D X by D V by D X होगा। फोर्टी फोर का आंसर आपका जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, D V by D X. Potential gradient is equals to D V by D X, option number C इसका उत्तर हो जाएगा। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, विद्युत फ्लक्स का ऐसा मात्रक होता है, यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का ऐसा मात्रक आप सभी जानते होंगे, वोल्ट मीटर होता है, volt meter, option number C इसका उत्तर हो जाएगा, ऐसा यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स का वोल्ट मीटर। आगे चलिए देखते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कहता है कि संबंध Q equals to N E, Q equals to N E में निम्नलिखित में कौन एन का मान संभव नहीं है, एन का मान कौन संभव नहीं है। तो फोर्टी सिक्स का आंसर आपका ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, फोर पॉइंट टू, ये कभी भी डेसिमल में नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा, क्यू बराबर एन ई में एन का मान जो है फोर पॉइंट टू नहीं होगा, सी इसका उत्तर हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि एक समांतर पट्टिका संधारित की धारिता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है, which of the following is correct for the capacity of a parallel plate capacitor. तो फोर्टी सेवन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, epsilon naught A by D, epsilon epsilon naught A by D. Forty eight number question है, विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, power of electric circuit, power of electric circuit. तो फोर्टी एट का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, V square by R. Power of electric circuit जो होता है वो वी स्क्वायर बाय are के बराबर होता है। उसके बाद है कि धार धारतीय प्रतिघात होता है, धारतीय प्रतिघात कैपेसिटी रिएक्टेंस इज, तो कैपेसिटी रिएक्टेंस इज ये होता है आपका यहाँ पे option number D one by omega C, one by omega C, option number D इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन है, प्रतिरोधों के समांतर क्रम में निम्नलिखित में से कौन राशि समान रहती है, कौन राशि समान रहती है। तो पचास का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस जो है ये समान रहती है। Which of the following is the same in the parallel connection of resistances, तो पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आगे है फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन, एक हेनरी बराबर होती है, one henry is equals to, fifty one का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ten to the power three.
Mega hertz, ten to power three mega hertz, ये इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं आगे, और यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिव तत्व के लिए निम्नलिखित में कौन सही है। Radioactive, which of the following is correct for the radioactive element. तो फिफ्टी टू का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं T alpha equals to one by lambda, option number B इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद निम्नलिखित में कौन सही है, फिफ्टी थ्री में है कि which of the following is correct, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फिफ्टी थ्री का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि मूल गेट के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है, तो एंड और नॉट, एंड और नॉट, ऑप्शन नंबर ए चौवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन आवेशित नहीं है, निम्नलिखित में कौन आवेशित नहीं है, तो फोटोन जो है वो आवेशित नहीं होता है। बाकी जो अल्फा कण देख सकते हैं, बीटा कण और इलेक्ट्रॉन, ये सभी जो है चार्ज्ड होते हैं, आवेशित होते हैं। उसके बाद आगे आप देख सकते हैं fifty six number question, carbon प्रतिरोध का रंग कोड में पीला रंग का मान होता है। The value of yellow colour in colour code of carbon resistance is, तो फिफ्टी सिक्स का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फोर, फोर। उसके बाद फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में कौन सही है, तो ट्रांसफार्मर जो है ये एसी को डीसी में बदलता है। ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है, तो फिफ्टी सेवन का आंसर ऑप्शन नंबर ट्रांसफार्मर पूछा गया है, which of the following is correct for transformer, तो फिफ्टी सेवन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यह एसी करंट को जो है एसी वोल्टता को बढ़ाता या घटाता है, इट इंक्रीजेज और डिक्रीजेज एसी वोल्टेज। ए नहीं होगा, ये मिस्टेक से आपको मैंने बता दिया, लेकिन ए नहीं होगा। यहाँ पे है एडेप्टर जो होता है वो शायद एसी टू डीसी बदलता है या मोटर का काम होता है, लेकिन इसमें कहता है कि ट्रांसफार्मर का क्या काम है, which of the following is correct for transformer, तो इट इंक्रीजेज और डिक्रीजेज एसी वोल्टेज को ये जो है घटाता या बढ़ाता है। तो फिफ्टी सेवन का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि चुंबकीय ध्रुव प्राबल्य का एसआई मात्रक है, SI unit of magnetic pole strength, तो फिफ्टी एट का जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ampere metre, option number C इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आगे देखते हैं फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है, the value of angle of dip at magnetic pole of the earth is, तो ये नाइन्टी डिग्री होता है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फिफ्टी नाइन का बी हो जाएगा। उसके बाद सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है कि निर्वात में चुंबकीय प्रवृत्ति का मान होता है, the value of magnetic susceptibility of vacuum is, तो ये जीरो होता है, जीरो, क्योंकि वैक्यूम में मैग्नेटिक मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज नहीं होती है तो ये जीरो हो जाएगा। The value of magnetic susceptibility of vacuum is zero, option number D इसका उत्तर हो जाएगा। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन है कि चुंबकशीलता म्यू के लिए निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है, which of the following relations is correct for permeability. तो 61 का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, mu equals to B by H, mu equals to B by H. उसके बाद 62 नंबर क्वेश्चन है कि चुंबकीय याम्योत्तर में पार्थिव चुंबकीय क्षेत्र बी नमन कोण डेल्टा वेक्टर बी का क्षैतिज घटक बी एच कहता है वेक्टर बी का उदग्र घटक बी भी हो तो निम्नलिखित में से कौन सही है। तो यहाँ पे इंग्लिश में भी थोड़ा देख लेते हैं। कहते हैं कि if B is earth's magnetic field in magnetic meridian delta is angle of dip BH is horizontal, horizontal component of vector B and BB is vertical component of vector B, then which of the following uh, relations is correct. तो 62 का जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, B H equals to B cos delta, B cos delta. Option number जो है ए इसका उत्तर हो जाएगा। 63 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होती है, the direction of propagation of electromagnetic wave is. तो 63 का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, vector E cross vector B के समांतर होती है। The direction of propagation of electromagnetic wave, तो electro propagation of electromagnetic wave की जो डायरेक्शन होती है वो parallel to vector E cross vector B होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। 64 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में किस भौतिक राशि का पुनर्विवर्त, वितरण प्रकाश का व्यक्तिकरण होता है। Interference of light is the redistribution of which of the following quantities. तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर चार ऑप्शन है आपके पास, फ्रीक्वेंसी, इंटेंसिटी, वेवलेंथ और स्पीड। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इंटेंसिटी, तीव्रता। निम्नलिखित में किस भौतिक राशि का पुनर्वितरण प्रकाश का व्यक्तिकरण होता है, तो तीव्रता। ऑप्शन नंबर बी जो है 64 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 65 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटोन का विराम द्रव्यमान होता है, the rest mass of photon. तो 65 का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शून्य होता है, शून्य। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा zero. Sixty sixty six number question है, बोर का आवृत्ति शर्त होता है, बोर्स फ्रीक्वेंसी कंडीशन is. तो 66 का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे देख पा रहे हैं, E one minus E two equals to H B, option number B इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद 67 नंबर क्वेश्चन है कि सौर ऊर्जा का स्रोत होता है, the source of solar energy is. तो 67 का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, न्यूक्लियर फ्यूजन, जिसको आप हिंदी में नाभिकीय संलयन कहते हैं। सौर ऊर्जा का मुख्य स्रोत जो है वो नाभिकीय संलयन है। ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। इंग्लिश में आप देख पा रहे हैं nuclear fusion, option number D इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं, आगे जो प्रश्न है sixty seven sixty eight number question, विद्युत का सबसे अच्छा चालक निम्नलिखित में से कौन सा है? आप सभी को पता होगा सिल्वर, चांदी। Which of the following is the best conductor of electricity, तो हो जाएगा सिल्वर, ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि नॉर द्वारक का बुलियन व्यंजक होता है, Boolean expression for NOR gate, तो सिक्सटी नाइन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, डी इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं लास्ट वन क्वेश्चन जो है सेवेंटी नंबर क्वेश्चन। इससे पहले बस आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार से आगे आने वाले एग्जाम के क्वेश्चंस का आंसर की अप टू डेट प्राप्त करने के लिए आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए, चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है द्विआधारी संख्या वन जीरो जीरो वन का one zero zero one whole two की दशमिक संख्या होती है। The decimal number of binary number one zero zero one two is, तो सेवनटीन का जो सेवेंटी का जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, nine two ten, option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर के साथ। तब तक लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.